सनी देओल की ब्लॉकबस्टर फिल्म गदर एक प्रेम कथा के सीक्वल को तैयार किया जा रहा है, मगर इस फिल्म की रिलीज मुश्किलों में है। फिल्म के निर्देशक अनिल शर्मा ने इस बात से नाराजगी जताई है कि फिल्म का ट्रायल 50 बार से ज़्यादा हो चुका है, लेकिन उन्हें डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिल रहे हैं। तो वहीं अनिल शर्मा ने बताया कि जिन डिस्ट्रीब्यूटर ने इस फिल्म के राइट्स खरीदे थे वह अपने पैसे वापस मांग रहे हैं। आपको बता दें कि सनी देओल और अमीषा पटेल स्टार गदर एक प्रेम कथा ब्लॉकबस्टर रही थी। फिल्म ने रिलीज के बाद बॉक्स ऑफिस पे तहलका मचा दिया था। वहीं फिल्म में बूटा सिंह नाम के शख्सियत की वास्तविक कहानी है। फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिलने के पीछे की वजह अनिल शर्मा मानते हैं कि जिस सनी देओल को लोग गुंडे से लड़ते हुए देखना चाहते हैं, उसे सारंगी बजाते हुए किसी हसीना के प्यार में नहीं देखना चाहते। तो वहीं फिल्म के लीड एक्टर सनी देओल का कहना है कि उनकी पहली फिल्म जब रिलीज़ हुई थी तो लोगों ने उस वक्त इसका मजाक उड़ाया था। इसे गदर एक प्रेम कथा कहा गया था, मगर जब यह फिल्म रिलीज़ हुई तो दर्शकों ने इसे खूब सराहा। अब यह देखना होगा कि सनी देओल की फिल्म गदर एक प्रेम कथा का सीक्वल रिलीज हो पाती है या नहीं। Bureau report, IPN।